है गाइस सो वेलकम टू अनदर मोस्ट एमेजिंग वीडियो जो आपके लिए हैं कुछ ऐसे से के स्टेडिस बताऊंगा जो बिल्कुल नियू है नेट पर नहीं है विकाज वो मेरा मेरे फ्रेंड सर्कल के के स्टेडिस हैं कुछ हमारे स्टूरेंस के हैं तो आज हम बात करने आपका जो केरियर है वो कैसे चूज करें चूज करना है केरियर को इसी टॉपिक पर बात करेंगे केरियर चूज कैसे करें ताकि आप सर्वाइव ना करें एमेजिंग लाइब जी है मैं इस कशींग कर लिता हूँ Because a color is not that much convincing I hope so Amazing कैसे life जी है Because amazing life जीने के लिए आपको एक जो career path होता है अच्छा path चूज करना बहुत जरूरी है यह जो path है इसको बढ़िया चूज करेंगे तब ही आपको amazing क्या मिलेगा Life मिलेगा आज जो है इस वीडियो में हम इसी पर चर्चा करेंगे और it is very important for you guys काफी important है जो बात करने वाला हूँ वो सबसे दा important है तो यहाँ पर मैं पहला case study अभी आज मुझे पता लगए मेरे एक friend है जो education sector में काम करते हैं पढ़ाते हैं teacher है किस में private जगा पर teacher है वो जिस organization में काम करते हैं मतलब institutes होते हैं उस institute में एक teacher थे उनका salary था 5 lakh per month मैने का 5 lakh salary था और वो teaching कर रहे हैं कितने दीन से लगबग 20 साल से 20 years से जान सुनना बहुत important बात है 5 lakh per month बने का salary है और उनको उस job से क्या कर दिया आता है निकाल दिया आता है अब 5 lakh per month बना job का salary मतलब job इस तरह का मिलना instantly थोड़ा difficult काम है मतलब क्या बंदा जो है 5 lakh per month कमा रहा था और जीरो पर आ गया जीरो पर month पर आ गया आप बलोगों tuition पढ़ा लेगा यार वो 5 lakh per month कमा रहा था टूशन नहीं पढ़ाता हो पांच लाग per month कमाने वाला tuition नहीं पढ़ाता हो वो इतना पैसे कमार है वो क्यों tuition पढ़ाएगा और राइट वो टूशन नहीं पढ़ाता है पांच लाग per month कमा रहा इंश्यूट में पढ़ाके वस इतना ही है यह जो मतलब ध्यान सुनना समझना अच्छे से क्या जो teaching profession नहीं यह खराव है नहीं काफी अच्छा है तो इस बंदे में इस बंदे ने क्या गलती करा इस बंदे ने क्या गलती करा हम उसी पर चार्चा करेंगे इसके साथ ऐसे condition हुआ है क्यूं हम उस भी बात करेंगे और यह गलती हो सकता है आप भी आग जाके करें में भी इस गलती कईों ने करा होगा अपने life में सबसे बड़ा मिस्टेक राइट मैं बता रहा हूं उसने क्या करा जो भी करना था उसको बिजनेस की बाती नहीं कर रहा हूं वह अलग स्कोप है उसमें अलग पैसा है अलग काम करना पड़ता है जोब की बात कर रहा हूं इसने क्या करा ऐसे और नेशन में काम करा और नेशन ऐसा था जिसको गवर्न कर रहा था सिंगल परसन और उस परसन में उसका बहुत बीजिव सिस्टेम हो गया था जब उसको बड़िया बड़िया offer था बाकी बड़ी बड़े ओरेशन से उसने छोड़ दिया कि वह यही बंदा अच्छा है मेरा सब कुछ care करता है क्यों मैं छोड़ के जाओ तो यहां से बड़ा lesson क्या समझ में आता है जब कोई जगा पर single person decision लेता है तो आपके लिए अच्छा भी हो सकता है बहुत घातक भी हो सकता है तो जब आप काम कर रहे हैं किसी जौब किसी जगा पर जौब कर रहे हैं तो आप देखना कि एक person पर 100% decision ना हो आपका जौब लगने का मतलब जौब जाने का और रहने का थोड़ा भूत तो लगएगा 100% ना हो ऐसा लेकिन इस organization में क्या था ऐसे teacher को निकालने के लिए definitely माल ली सकता कोई माल लोगा coaching institute है मालिक जो उनर है उसका हाथ होगा तो जब single person का decision लेने single person decision लेता है तो ऐसे organization में ऐसे problem आज सकते हैं तो इसमें बचने का पहला तरीका कि organization है चूज करो जहां पर multiple person का क्या हो decision makers multiple हो एक दो नहीं है तब आप थोड़ा safe रहोगे पहला दूसरा चीज आपको बता दूं which is really really important for you guys to understand दूसरा कहा है रहो दूसरा चीज क्या है जब आपका income जोरो से आपके जोरो से ज्यादा हो रहा है if you are making more money as you required then what you should invest आप पैसा इंवेस्ट करो आप बोलोगे investment का बिजनेस में करो बिजनेस में करो आप बोलोगे नहीं बिजनेस में करने के लिए आपको फी time नहीं मिलेगा अभी को इतना पैसे जब लतो को इसी coordination ले रहे हो time नहीं मिलेगा आपको आप क्या करिएगा आपको बताए तो बहुत important है investment अगर करना है आपको कहां का investment करना चाहिए real estate मतलब जमीन पर right real estate में आप क्या करो invest करो कैसे invest करना simple trick होता होंगा आप ऐसे जगह पर इन्वेस्ट करो जहां पर बहुत जदा भी शहर उहां तक पहुचा नहीं है पर पहुच सकता है अगले 5-10 साल में और पुरे शहर के मालो ए शहर एक ठीक है मालो x y z कोई city है आप खाली इस साइट जम में खरीद दो पैसे आपके पास बहुता होगा ना ताकि किसी हर साइट सेम तरह का ग्रोथ नहीं होता है ताकि कम से कम एक दो जमीन आपके उस ग्रोथ सेक्टर में जाएंगे जिसमें आपको return value even up to 40% मिल सकता है अगर आप एक लाक लगा रहे हो वान लाक आप लगा रहे ह आप 40 लाक तक ले सकती हो जो मेरे दोस्त ने मेरे को बता है जो real estate में काम करता है उसने मेरे को बता है इसके बारे में यह simple trick आपके पैसे को 40 गुना बढ़ा सकता है 400% मैं गल बता दिया 40 गुना बढ़ा सकता है है राइट फॉर फॉर थाउजन परसेंट होगा चालिस गुना मतलब फॉर फॉर्टी इंटू हंड़ेट मतलब चाल चार हजार परसेंट बढ़ा सकते हैं आपके पैसे को ठिंक अबाउट इट कुछ नहीं करना बस खरिदना है और यह ट्रिक यूज़ करना है यूज़ दिस ट्रिक डाइस अगर आपने इस ट्रिक को यूज़ कर लिया तरीके से काम हो गया कहीं और इंवेस्ट करने जरूत नहीं है वैसे बाकी और भी चीज़े हैं लेकिन वह कभी और बताएंगे वह काफी बड़ा लंबा हो जाएगा पहला के स्टेडी समझ मैं आपको दूसरा के स्टेडी आपको बताता हूं ज्यान समझना है कि सेकेंड के स्टेडी राइट टीचिंग नोकरी टीचिंग पर यह और कहां पर नोकरी कॉलेज में पढ़ाना कैसे कॉलेज में टेकनिकल कॉलेज में जितने भी टीचर्टस हैं अभी को इंजिनिंग कॉलेज में पढ़ाते हैं सिम्पल कॉलेज में अच्छा इपता नहीं रहा हूं जो बड़ बड़े इन्वर्सटी नमें अच्छे सालरी है जो इस्मॉल कॉलेज इस ते मतलब जहां पर प्लेस्मेंट क्या होता लगवग जीरो होता है जिस्कॉलेज में जीरो प्लेस्मेंट होता है वहां पर टीचेस के सैलरी कितने होते हैं दस जार 15,000 20,000 25 जारी होते हैं जब कोई जगह पर मैं किसी की देखो नाम नहीं ले रहा हूं अब सच्छा ही बता रहा है तो कितना सैलरी है तापके टीचर के 25,000 डिप्लमा है तो 15,000 10,000 होंगे सैलरी बीटी को लगए 15,000 सैलरी है ब्यार मुश्किल से जो होगा सैलरी 50,000 होगा ठीक है अगर मालों कोई बं सारे बंदा 15,000 कमाता है आप ग्यान 2,000,000 का तो नहीं देदेगा अगर उतना ग्यान उसका होता तो 15,000 क्यों करता है तो ग्यान उतने की मिलेगा प्रॉब्लम वहां पर आता है तो जिस कॉलेज में जीरू प्लेसमेंट है उन कॉलेज में क्या हो रहा है बच्चे अपर आप अब वहां पर अपर एड्मिशन नहीं है बहुत सरे कॉलेज़ बंद हो गया यह यह कहां वेबसेट को ना एड्मिशन नहीं मतलब क्या है सैलरी इंक्रीमेंट नहीं मिलेगा टीचर जो मानलो जैनूरी लिग था कॉलेज में टीचिंग जॉब करने के लिए उसक उसको आप नया फिल्द दुणना पड़ेगा हम फिल्ड दूइब डूनना पड़ेगा तो आप ऐसे फिल्ड चूज करें जिस फिल्ड में आपको प्रोपर नॉलेज्ट है और उस हिल्ड का ग्रोथ आपको पता है क्या होने वाल है यह फिल्ड दमाडोल की हुआ हमारे टेमें बहुत होड था फिकॉस दो क्लास तीन क्लास रेने होते हैं पैसे आरे हैं मोजमार रहे हो टेंसर वली बात नहीं है लेकिन आप दमाडोल हो गया है हां बचा कहां पर है जो अच्छे इंविस्टी अब अच्छा मूर आपको पता जहां पर प्लेशमेंट और अच्छे आप लिए अच्छे नहीं है सिंपल सी बात है वेरी सिंपल काल्पूरिशन इस बैसे वाद राइट बिकॉस इट्स आपको बताने वाला हूं अल्टिमेट रूल वोट इस अल्टिमेंट डूल तो चूज केरियर पाथ अल्टिमेट र ज्यार सुमना अल्टिमेट रूल यह क्यों इंपॉर्टेंट है और ऐसे केसे क्यों आ रहे हैं सबसे इंपॉर्टेंट बात है वह थोड़ा आपको खराब लग सकता है सुनके डर लग सकता आपको थोड़ा सा बड़ी सच है अभी आपका 2021 है दो हजार पैंटीस के बाद य जॉप्स कैसे एवलल होंगे लोगरी होंगे देर विल भी जॉप्स देर विल भी हाई पैकेज जॉप्स आलसो बट यू शुड हाव एविलिटी टू गेट दोस जॉप्स आपके पास एविलिटी होना चाहिए उन नोक्रिया को लेने के लिए अभी आप बोलो मेरे अंदर लेने के लिए या फिर जो मेरे पास नोलेज है उसके लिए बोल सकते हो नोक जॉप्स बहुत है लॉट्स आप जॉप्स होना चाहिए तो गेट सच जॉप्स आप लोगे सर मैं तो जो पढ़ रहा हूं बाइस वह दिक्कत है जो कॉलेज के बुक्स है जो आप पढ़ाई कर से जो भी मैट्रियल है बस बेसीक है फंडमेंटल है कोई वह जो पढ़ रहे हो उस पर काम नहीं हो रहे है कमपड़ी में जाके समझ जब रहे हो जैसे फॉर एक्जामबल बता रहो हूं में चीजा आप कंपनी काम कर रहे हो ना वहीं ना कुछ अलगी लेवल काम चल रहा है तो आप समझ पारें आई हो तो इंपोर्णन क्या होगा आप लोग क्या क्या करने नहीं समझ में यह रहे हैं तो क्या करना है आपको मैं आपको बताएता हूं आपको पहला वर्सेटाइल बनना पड़ेगा कि टाइम के साथ अपने आपको चींज करना सीखो टाइम का नीट को समझो पहले अगर आपको अच्छा लाइब जीना है टाइम का नीट को समझो 2015 में ऑनलाइन एजुकेशन को नीट को मैं समझ गया था और पूरे मिक्यानिकल इंजिनियरिंग का मैंने सारा सब्जेट्स का वीडियो बना के डाल दिया था 2016-17 तक तो कोई बंदा गेट का नहीं पढ़ाया था नेट पर मैं पहला था जो सारा सब्जेट्स पढ़ा के डा लोग देखते हैं तो आपको मार्केटकर नीट को समझते हो ताइब के साथ और उसको फुलफिल करने कोॉस्टिस करते हो राइट स्टेजी के साथ तो आपको टेंसलेकी जुरूत नहीं है तो मार्केर का निड़ समझ हम बاد आ जो प्रॉपर एनलाइसिस करता है जो प्रॉपर एनलाइसिस करते हैं तो पहला चीज मैंने क्या बोला आपको थोढ़े से टाइम के साथ रह шир Boss अपने आपको कीफ Lex विद लene tv-मोड में रखना है रहरै लेट लशा मोड में अगर आप ऐसा यह दो एविलिटी लाते हूं तो आपको यह प्रॉब्लम केरियर में कभी प्रॉब्लम आए गई नहीं मैं आपको और एक्जामपल देता हूं आपको समझ में आएगा फिर बड़ी से समझ में आएगा ठीक है मेरे गाउं जो है वो थोड़े से ऐसे लोकिशन पर जहां पर बहुत सरे चैकपोस्ट है चैकपोस्थ अमझते हो ना जब आपको सब्सक्राइब कोई जोत नहीं है उन्हें सब कुछ क्या कर दिया ऑनलाइन कर दिया तो इन एजेंट्स की जॉब कहां चला गया खतम जॉब्लेंस हो गए एसा ही जस लाइक डेट बट लेकिन क्या बता रहा हूं जो कुछ एजेंट थे उन्हें अपना आपको चैंज कर लिया टाइम के साथ लबट चेंज कर लिया उन्हें क्या कर लिया उन्होंने कंप्यूटर के रिलेटेड चीजों का सर्विस देना प्रोवाइड कर दिया सर्विस देना प्रोवाइड कंप्पूटर नोलेज आ गया था सब पैसे क्या मारे वह अभी भी समझ रहे हो फर एक्जामपल लोग पहले लोग मुबाइल रिचार्ज करवाने के लिए मुबाइल शॉप पर त नहीं सब्सक्रणा अगम फर्री आधो फार्वी नेमोरी कर बनाता है यह फिर उसasis करता है तो आपको यक्रना होगा ने यहां मेंस प्रोड़क्स प्रोडवाइल जैसे। मोबाइल 2G था, 3G आया, 4G आया, 5G, 6G आयेगा, उस तरह के मार्केट के नीट के हिसाब से अपने आपको अपरेट करना पड़ेगा, और एनलाइसिस करना पड़ेगा, मार्केट का क्या नीड है, अगर इन दोगो चीज आपने आपके अंदर डाल दिये, भाईया, बहुत प पा रहा है, अगर सेम तरह काम करते रहोगे, तो सेम तरह कर रिजल्ट आएगा, अगर अच्छा रिजल्ट चाहते हो, तो कुछ अलग सोचो, या फी जो उस तरह काम करके रिजल्ट अच्छा पाया है, उससे पूछो, और देखो क्या जो आपको बता रहा है हो, वो आपके लाइट के साथ या आपके साथ फीड बैठता है नहीं बैठता है keep trying keep hustling and definitely you'll have better life life को थोड़ा सा आप क्या करने है आपको एक तरह का बोल सकते हो एक opportunity के तरह लो if you'll take your life as an opportunity you'll have much better future so be in real life realistic life जीो और enjoy every moment ko right or what is the need of people basically what people are thinking about to get from the internet or from anywhere right from offline also not only online because there's so many people are doing very good in the in the physical businesses as well because they have done analysis so this is about today's video I hope you got some new information from this video thank you for watching this video bye bye good luck god bless you all as always